Kaise hain aap Sab? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। और मार्केट की जो सिचुएशन चल रही है, जो राइड हमको देखने को मिल रही है पिछले दो दिन से, उस राइड को देख के कहीं ना कहीं शौक भी होंगे, है ना, क्योंकि पंप और डंप वाले सिलसिले चल रहे हैं। और ये गेम होना लिखा था मार्केट के अंदर और गेम हो रहे हैं। और जैसे गेम हुए हैं ठीक एग्जैक्ट हमने डिस्कशन किया आपके साथ, ठीक है। अगर आपने पिछली वीडियोस वॉच की होंगी तो आप समझ जाएंगे कि जो डिस्कस किया था भैया वो मार्केट में हो भी रहा है। हमने कहा था कि bitcoin चकमा देगा 29,900 डॉलर से, चकमा दिया 27,600 तक के यहाँ पे bitcoin ने लो दिखाया। अगर आप देखोगे कहाँ से गिरे थे हम, 29,900 डॉलर से। ये आप देखो चार्ट, 27,000 हमने यहाँ पे एक बहुत बड़ा गेम हुआ, ठीक है। bitcoin आया 27,000 डॉलर के ऊपर। अब यहाँ पे जो पोजीशंस लग रही थी शॉर्ट वाली, है ना, क्योंकि bitcoin आपको पता है गेम होना लिखा होता है और गेम होगा भी। क्यों? क्योंकि कल एफओएमसी के डिसीजन आने वाले हैं। भैया एफओएमसी का डिसीजन अगर हम देखें इस बार, तो एफओएमसी का डिसीजन कहीं ना कहीं bitcoin को पंप कर सकता है। क्यों? क्योंकि पिछली बार जो सीपीआई डेटा आया था, जो इन्फ्लेशन एकदम एकदम से कम हो गया, पाँच परसेंट तक पहुंच गया, है ना। जो हम 6.5 या 6.2 के अराउंड चल रहे थे, इतना बड़ा यहाँ पे मतलब एक तरह से डंप देखने को मिला किसके अंदर, सीपीआई डेटा के अंदर। तो भैया ये एक बहुत अच्छा डेटा था। अब एफओएमसी के पास कोई रीज़न ही नहीं है कि इंटरेस्ट रेट को हाइक करे। ऊपर से पता है आपको बैंकिंग सिस्टम पूरा यूएस का धड़ाम हुआ पड़ा है, हिला पड़ा है, और भैया कोई रीज़न नहीं है। या तो ज़ीरो बीपीएस, अगर ज़ीरो बीपीएस आया तो bitcoin डेफिनेटली आपको उड़ता हुआ दिख सकता है, ठीक है। और नहीं तो 25 बीपीएस आया तब भी bitcoin में आपको ग्रीनरी देखने को मिलेगी, पूरे चांसेस यही हैं। लेकिन फिर भी हम वेट करेंगे कल रात साढ़े ग्यारह बजे तक का। कल रात ठीक 11:30 पे ये डिसीजन आएगा और कहाँ मिलेगा सबसे पहले हमारे Telegram Channel पे मिलेगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ज्वाइन ज़रूर कर लो। और एक चीज़ मैं आपके साथ डिस्कस कर लूँ, आप देखो bitcoin हमने मॉर्निंग में डिस्कस किया था कि पंप होगा और डेफिनेटली 27,900 से bitcoin ने जो लेवल दिखाए हैं अभी हमको, अगर हम यहाँ पे हाई लेवल देखें तो 27,000 से 28,700 तक के लेवल हमने देख लिए bitcoin के। ये देखो आप यहाँ पे 27,900 से 28,000 पूरा पूरा तकरीबन तकरीबन आठ सौ नौ सौ डॉलर यहाँ पे पंप हो चुका है। और ये होना था भैया, पंप डंप वाला गेम रात को भी चलेगा, जो डेली कैंडल क्लोज होगी मॉर्निंग में, ठीक है, उससे पहले गेम होगा और उसके बाद कल का दिन तो काफ़ी वॉलेटाइल है। तो मैं आपको यही कहूँगा, अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हो ना भैया, तो मैं आपको यही कहूँगा अवॉइड करो, ठीक है, क्योंकि इस बार कहीं ना कहीं मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल हो सकता है, ठीक है। जब तक डिसीज़न नहीं आता एफ एफ ओ एम सी का, ठीक है, अवॉइड करो थोड़ा ट्रेडिंग का, और क्योंकि भैया लॉस नहीं होना चाहिए। अगर आपका एक बार लॉस हो गया, फंड चला गया, लिक्विडेशंस देखने को मिलेंगे, लिक्विडेट हो गए, तो वो चीज़ नहीं, ठीक है, इतना रिस्क लेने की ज़रूरत क्या है। बिना रिस्क वाली ट्रेडिंग करेंगे, थोड़ा सा एफ ओ एम सी के डिसीजन आने दो, ठीक है, परसों से कोई दिक्कत नहीं है, मार्केट एकदम क्लियर हो जाएगा कि क्या होने वाला है। लेकिन थोड़ा सा 24 घंटे के लिए अवॉइड करो, पूरा पूरा 24 घंटे आपको ट्रेडिंग नहीं करना है, मैं आपको यही सजेशन दूंगा, ठीक है। बाकी आपके क्या व्यूज़ हैं कि भैया क्या हो सकता है कल, ठीक है, bitcoin पंप डंप रहेगा ये वाला गेम, और इसी पंप डंप में बहुत सारे लिक्विडेशंस हो, होते हैं और होते रहेंगे, है ना। तो थोड़ा सा वेट करें एफ ओ एम सी के डिसीजन का, क्योंकि एफ ओ एम सी का डिसीजन इस बार अब bitcoin आप यूँ समझ लो कि बीच मझधार में ही रहने वाला है। बीच मझधार मीन्स यहाँ से ऊपर के लेवल हैं thirty, thirty one, thirty two thousand dollar के, ठीक है, और यहाँ से नीचे के लेवल रहेंगे सत्ताईस हज़ार दो सौ, छब्बीस हज़ार नौ सौ, पाँच सौ, है ना, इस रेंज में। तो bitcoin कहीं ना कहीं बीच में ही रहेगा और एक तरह से ट्रेडर्स को कंफ्यूज करेगा कि भैया ऊपर जाएंगे या नीचे जाएंगे। और ये अब सिर्फ और सिर्फ डिसाइड करेगा मार्केट के एक्शन सिर्फ और सिर्फ एफ ओ एम सी के डिसीजन पे टिके हैं, ठीक है। आपको पता है जब डिसीजन सी पी आई डेटा आता है तो कितना बड़ा गेम हो जाता है, कितनी बड़ी यहाँ पे, है ना, bitcoin एक तरह से गेम कर देता है दोनों तरफ, शॉर्ट और लॉन्ग वालों को लिक्विडेट कर देता है, ठीक है। तो अवॉइड करो 24 घंटे के लिए ट्रेडिंग। तो सबसे पहले बात करेंगे Elon मस्क के बारे में। आपको पता है Elon मस्क का ट्वीट आपके पैसे को 2 गुना भी कर सकता है, डबल भी कर सकता है, 3 गुना, न जाने कितने गुना कर सकता है। और इनके ट्वीट में तो बिल्कुल Elon मस्क के ट्वीट क्रिप्टो के अंदर बहुत मैटर करते हैं। इनका किसी क्रिप्टो के साथ कनेक्शन जुड़ जाए किसी, तो बिल्कुल इनका अगर ट्वीट, इनके ट्वीट का अगर किसी क्रिप्टो के साथ कनेक्शन जुड़ जाए तो भैया वो कॉइन पंप करेगा ही करेगा, चाहे उसका चार्ट कुछ भी कह रहा हो, चाहे उसका चार्ट बियरिश ही क्यों ना चल रहा हो। तो इनका ट्वीट आया यहाँ पे कल्ट और कल्चर को लेके, और इसी कल्ट का कनेक्शन जुड़ गया कल्ट डाओ से। जी हाँ, कल्ट डाओ आज बहुत अच्छा पंप हुआ है because of सिर्फ और सिर्फ एक ही रीज़न है, Elon मस्क का ट्वीट।
तो इलॉन मस्क का ट्वीट आए और किसी क्रिप्टो के साथ कनेक्शन जुड़ जाए और वो पंप ना करे, ऐसा शायद ही कभी आपको देखने को मिले, ठीक है। लेकिन पंप हुआ भाई, कल्ट डाउ बहुत अच्छा पंप हुआ है, सत्तर से अस्सी परसेंट ये पंप हुआ। हमने डिस्कस किया था टेलीग्राम पे। अभी ये सत्ताईस परसेंट चल रहा है। अगर आप देखो किसी भी कॉइन का अगर चार्ट बियरिश ही क्यों ना हो, नीचे रेंग ही क्यों ना रहा हो, अगर इलॉन मस्क ट्वीट कर दें तो भैया वो कॉइन पंप कर जाता है। इसलिए मैटर करते हैं भैया, न्यूज़ अपडेट्स मार्केट के अंदर सबसे ज़्यादा मैटर करती हैं। चार्ट ठीक है, चार्ट स्टडी, चार्ट एनालिसिस बहुत ज़रूरी है, नो डाउट, लेकिन भैया उस लकीरों को बदलने का दम रखती है न्यूज़। चार्ट की जो लकीरें हैं, जो लाइंस हैं, जो ग्रीन और रेड कैंडल्स आप देखते हो, उनको बदलने का दम रखती हैं न्यूज़। मार्केट में न्यूज़ बहुत चलती है भैया, न्यूज़ अपडेट और इलॉन मस्क के ट्वीट, है ना। अभी भी 27% ये ग्रीन में है, है ना। और अगर आप यहाँ पे देखो जो इसके अंदर स्पाइक आया है वो 0.0004 पे चल रहा था प्राइस, और इसके अंदर जो स्पाइक आया ऑलमोस्ट 7 तक गया है ना, ऑलमोस्ट डबल की तरफ गया। लेकिन अभी जो है चार्ट नीचे आ गया, अभी प्राइस नीचे आ गया है, प्रॉफिट बुकिंग भी होती है, ठीक है। 70-80% पंप हुआ तो भैया प्रॉफिट बुकिंग भी होगी। और ये, ये जहाँ कॉइन रेंग रहा हो उसमें ऐसा पंप लाने का दम तो भैया इलॉन मस्क के ट्वीट में ही है। नेक्स्ट हम बात करेंगे baby doge coin के बारे में। 500 trillion baby dogecoin was just burn और worth an estimate 1.3 million dollar according to BSC scan. अगर बीएससी स्कैन की अगर हम माने यहाँ पे, और ये डेटा बता रहा है कि भैया 500 trillion baby doge coin burn हुए हैं। baby doge coin का बर्न पोर्टल की अगर मैं बात करूं या बर्निंग जैसे भी हो रही है वो एक अच्छी खासी हो रही है, है ना। shiba इनू की तरह नहीं है बर्निंग का मैकेनिज्म कि अभी बहुत ज़्यादा स्लो हो चुकी है। shiba इनू की बर्निंग बहुत ही कम हो रही है, नो डाउट। लेकिन भैया baby doge coin की सप्लाई निकल रही है और ऐसे ही सप्लाई निकलती रही और ये मंथली खुद भी बर्न करते रहे टाइम टाइम पे एक क्वाड्रिलियन या दो क्वाड्रिलियन, तो baby doge coin आने वाले 2-3 साल में भी अच्छी सप्लाई अपनी कम कर लेगा। और भैया जिस क्रिप्टो की सप्लाई कम हो जाए वो, और जिस क्रिप्टो की सप्लाई लिमिटेड हो जाए, अनलिमिटेड से लिमिटेड हो जाए, तो वो कॉइन तो उड़ता ही उड़ता है, ठीक है। तो 500 ट्रिलियन baby doge coin यहाँ पे बर्न हुए हैं जिनकी वैल्यू 1.3 मिलियन डॉलर की है। मतलब 1.3 मिलियन डॉलर के baby doge coin चले गए बर्निंग के लिए, सप्लाई से बाहर हो गए हमेशा के लिए।
नेक्स्ट हम बात करेंगे वोजेक के बारे में। हमने मॉर्निंग में भी डिस्कस किया था इसके बारे में, ठीक है, तब भी ये 110% के करीब चल रहा था, अभी ये 137% हो चुका है, यानी और प्राइस बढ़ रहा है और 0.04 पे आ चुका है इंडियन रुपीज़ में। और टॉप 1000 में ये कॉइन आता है, टॉप 600 या 700 में ये कॉइन आता है। 0.0006 पे चल रहा है डॉलर्स में। और अगर हम इसके नीचे के लेवल देखें भैया, मीन्स अगर आप पिछले 7 दिन का हाल देखोगे इस कॉइन का, 600% है ना, 600% यहाँ पे, यानी 1 लाख रुपए का 6 लाख रुपया बना दिया इस क्रिप्टो ने पिछले कुछ 1 वीक के अंदर, है ना। कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है इस प्राइस के ऊपर ख़रीदने के लिए। फोमो बिल्कुल भी मत कीजिएगा, फोमो तो करना ही नहीं चाहिए, ठीक है। तो ये करंट लेवल चल रहे हैं वोजेक के। तो भैया वेल्स के मूवमेंट हो रहे हैं मैटिक को लेके। अभी रिसेंटली हमने आपके साथ डिस्कस किया था 70 लाख मैटिक ट्रांसफ़र किए गए थे। अभी यहाँ पे अगर आप देखोगे 10 मिलियन यहाँ पे मैटिक यहाँ पे ट्रांसफ़र किए गए हैं Polygon Plasma bridge to unknown wallet, है ना। और ये जो polygon matic है 10 मिलियन, ये नौ nine point seven million dollar के हैं, यानी 10 लगा लीजिए तो 10 मिलियन डॉलर के करीब करीब यहाँ पे 10 मिलियन मैटिक ही ट्रांसफ़र किए गए हैं पॉलीगॉन प्लाज्मा ब्रिज से अननोन वॉलेट के अंदर। नेक्स्ट अपडेट आ रहा है यहाँ पे an address with a balance 1 million USDT, यानी 10,12,000 इसके पास यूएसडीटी हैं, जिनकी वैल्यू की अगर मैं बात कर लूँ तो 1 मिलियन डॉलर के हैं ये। और हैज़ जस्ट बीन फ्रोज़न, मतलब क्या हो गया, फ्रीज हो गए हैं एक तरह से। अब इनको यहाँ पे जो है छेड़ नहीं सकते। ये कुछ एड्रेस है और इसके पास ये 10 लाख से भी ज़्यादा जो है यूएसडीटी है, जो स्टेबल कॉइन है मार्केट का सबसे बड़ा। तो ठीक 24 घंटे बाद, जी हाँ 24-25 घंटे बाद जो है यहाँ पे मार्केट में एक ऐसा डिसीजन आने वाला है जो डिसाइड कर देगा कि bitcoin 32,000 पे जाने वाला है, 33,000 पे जाने वाला है, या फिर 26,900 500 के लेवल दिखने वाले हैं। ठीक है, वो लेवल भी धीरे धीरे दिखेंगे, ऊपर भी जाएगा तो धीरे जाएगा। हो सकता है जब ये डिसीजन आए तब इतनी ज़्यादा वॉलेटिलिटी देखने को ना मिले, लेकिन कुछ भी हो सकता है। ट्रेडिंग के लिए यही कहेंगे थोड़ा सा संभल के कीजिएगा, नहीं तो अवॉइड कीजिए। एफओएमसी के इंटरेस्ट रेट का डिसीजन कल रात 11:30 बजे। अगर यहाँ पे एक्सपेक्टेशन की बात कर लें कि भैया नो रेट हाइक या 25 BPS, तो अगर हम यहाँ पे देखें 50-50 चांसेस हैं भैया दोनों के। और पिछली बार 25 बीपीएस आया था, पिछली बार भी ज़ीरो बीपीएस के चांसेस थे, लेकिन फेड ने 25 बीपीएस इंक्रीज़ कर दिया था, मतलब 25 बीपीएस आ गया था। अगर इस बार अगर एक ज़ीरो बीपीएस का तड़का लग जाए तो वो बहुत अच्छा रहेगा bitcoin के लिए, ठीक है। लग भी सकता है क्योंकि कोई रीज़न नहीं है, फेड वैसे ही प्रेशर में है, बैंकिंग सिस्टम और न जाने ऊपर से इन्फ्लेशन कम हो रहा है, है ना। तो भैया ज़ीरो बीपीएस भी आ सकता है। अगर नहीं आता ज़ीरो बीपीएस तो भैया 25 बीपीएस तो कंफर्म है ही, 50 बीपीएस के कोई चांसेस नहीं है, ठीक है, ना ही 75 बीपीएस की, ये तो हाई रेट हो गए और इनका कोई चांस नहीं है। या तो ज़ीरो बीपीएस, ठीक है, या 25 बीपीएस, और अगर ज़ीरो नहीं आता है तो फिक्स है 25 बीपीएस ही डेटा हमको देखने को मिलेगा कल रात। लास्ट एंड फाइनल अपडेट, एक रिमाइंडर है vechain के वॉलेट अपग्रेड को लेके, हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा vechain का फोर्थ मई को, है ना। VeChain technology team will conduct essential maintenance on the VeChain Thor mobile wallet. जो एक मोबाइल वॉलेट है उसको लेके यहाँ पे जो है अपग्रेड हमको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो फोर्थ मई को ये होने वाला है, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा और vechain पे थोड़ा सा फोकस करें। एक छोटा सा क्रिप्टो है, बस टाइम की बात है। और आज की इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। वीडियो अगर पसंद आया लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम Twitter के लिंक हैं, ज्वाइन नहीं किया तो कर लेना, ठीक है। और किसी भी क्रिप्टो में पैसा डाल रहे हैं, इन्वेस्ट कर रहे हैं तो हमेशा अपनी रिसर्च करें, वो बहुत ज़रूरी होती है। Market is very risky, profit भी हो सकता है, लॉस भी हो सकता है, तो हमेशा अपनी रिसर्च करें। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।